हलो वड़ी जाप गाइस के हाल चाल तो स्वागत है आपका आज के मारी निव गेम पिले वीडियो में तो आज की इस वीडियो में हम खेलने वाले हैं अमेरिकन ट्रक सिमिलिटर जिसमें हम अब इस ट्रक को लेके चलेंगे जंगल के बीच में एक जेसी भी खराब हो गई है उसी को टो करके लेके आना है एक फैक्टरी के बीच में ताकि वो वहां पर आके बन सके ठीक है तो लेके चलते हैं सबसे पहले अपनी इस ट्रक को उस बीच में, let's go guys ओके तो अपनी truck हो गई ये start, थोड़ा सा हो जाए ये गरम फिर उसके बाद इसको ले के चलते हैं वहाँ पर भाई सामने से कोई आ तो नहीं रहा, पहले चेक कर ले ओके आ जा, ready हो गई अपनी truck जाने के लिए इस side से तो कोई आ नहीं रहा पहले देख के मोड़ते नहीं तो कहीं main road है, उस पे इधर से कोई आ जा, उसके बाद ठोक दे और अपनी truck का बुरा हाल हो जाए let's go आराम से मोड़ते हैं भाई इसमें कितने tire है, तुम इधर 6, उदर 12 वो, 12 दो 14, 14 tire सोचो, इस वाले truck में लगे हुए तो finally हम अपनी truck को ले के आ चुके हैं इस off-roading वाले road पे ठीक है अब ले के चलते हैं न, इसको जंगल में ये जंगल का रास्ता यही है, जो जेसी भी सारी road बना रही है, वो यही वाली road है ठीक है भाई खिता खतरनाक, बट level में है, बिल्कुल road एक्दम बिल्कुल level में है जिस पे ले के चल रहे हैं हम लोग आराम से चल रहे हैं, बिल्कुल धुआ धुआ कर दे रहे हैं पूरी road को, बट खतरनाक, चल तो भाई एक्दम सही रही है और road भी देखो, भाई एक्दम सही बनाई है उन्होंने बिल्कुल भी ऐसा गड़ा गुड़ा नहीं है, बिल्कुल आसानी से निकल लेके चले जा रहे हैं हम लोग इसको, इधर से मोड़ना है हमें क्योंकि ये right side ही है और ये देखो भाई, कितना बड़ा पहाड़ों के बीच में काट के बनाया गया है ये road कितनी मेहनत करके बना रहे है बंद है इसका मतलब अराम से, भाई इधर थोड़ी से ढ़लाने देखो, इस पीड में जा रही है हराम से, ओके, आगे, आगे हलका सा चढ़ाने, थोड़ा सा pressure दे के चढ़ाना पड़ेगा थोड़ा सा power दे के चढ़ेगी, भाई कितनी आवाज कर रही है बढ़ी है भाई, normal truck की तरह ही है, लेकिन जो है इसका तो power एक number है सुचो, 14 टायर के सिर्फ और सिर्फ ये वाला पार्ट है, अभी आगला वाला पार्ट देखो ये आपको भाई, खतरनाग है आगला वाला पार्ट तो देख लेके, देख कि आप लोग परिशान हो जागे, भाई, तब बड़ा कैसे लेके जाएंगे और मोडने उडने की बात आजाए, कही नॉर्मल चाओ रहा वगएर आजाए, तो मुड़े ही ना कितना खतरनाग रोड आई है ओके तो आगे से हलका सा मोड है, स्लोप पे मोड के फिल लेके चलते है ओके तो फाइनली सायद अब थोड़ी दूर पे है, ज्यादा दूर भी नहीं है इदा थोड़ा सा चड़ान है, ओके तो फाइनली हम आगे उस लोकेशन पे जहाँ पे हमारी है, वो JCB खड़ी हुई है, ठीक है देखो यहाँ पे बहुत सारी JCB लगी हुए है, काम कर रही है बाकि वो JCB खराब है न, वो देखो, वो उसके ट्रक की उपर खड़ी हुई है उसी को हमें टो करेके लेके जाना है, ठीक है सबसे पहले हम इस ट्रक को लेके चलते हैं, वहाँ पे टो करने के लिए पहले लगाते है यह राव हो, जहाँ पे मार्क आ रहा है न, वहीं पे हमें इसको फिक्स करना है अपनी इस वाली ट्रक को ले जाके फिर उसके बाद अपने आप से खुद से यह टो हो जाएगी, ठीक है लेके चलते हैं, आराम से यह मार्क बना हुए न, इसी की बीच में हमें अपनी यह ट्रक को पार करना है पीछे से दिख रही है, पीछे वाले काज में साइड मीरर में देखो वहाँ से देख के हमें थोड़ा सा ने तो फिर TPP में करने को वैसी हमें दिखने लगेगा थोड़ा सा बैक करके फिर उसके पास उसको ऐसे ले जाके कर देंगे फिर उसके बाद वो उसी मार्क की बीच में जहाए है न, वो खुछ से टो हो जाएगा हलका सा पीछे लेके चलते है ओके तो सायद हलका सा आ गया है थोड़ा ही बाकी है I think काफी सही आ गया है ओके बस देखते हैं पीछे से कितना जा रहा है हाँ बस थोड़ा सही है उसके बाद आराम से अपने आप आसानी से टो हो जाएगा बिल्कुल फीक्स हो गया ओके तो I think टो हो गया क्या तो फाइनली अभी टो हो गई है वो जसी भी जिसको हमें लेके चलना है उस फैक्टरी के अंदर ठीक है तो फाइनली हम अपनी उस ट्रक को जो है टो कर टो हो गई है अब हम उसको ले के चलते हैं उस location पे जहां पे हमें factory उसको drop करना है भाई साब किती बड़ी देखो पीछे से 8 tire इधर हो गए 6, 12 tire उदर फिर 12 tire उसमें फिर पीछे 12 tire उसके अलग भी भाई 36 से ज़्याद हो गए 38 something tire लगे हुए है जो किसी मतलब चलने के लिए है भाई साब कतर ना गई है भाई जगह से अराम से मूड़ना पड़ेगा कहीं इस वाले truck पे देखो ये वाली भी खराब है इसको बाद में टोक करके लेए चलेंगे बट अभी सबसे पहले इस वाले jcb को लेके चलते हैं उसको बाद में लेके चलेंगे पहले इसको उस factory तक पहुचाते हैं उसके बाद दोवारा आएंगे तब इसको लेके जाएंगे ओके या इधर से अराम से मूड़ना पड़ेगा हमें क्योंकि जगा कम है और truck अपनी बहुत बढ़ी है आसानी से मुड़ गई इधर तो कोई परेशानी नहीं आई बट ये इतनी बड़ी है ना भाई पीछे से मूडने वे थोड़ी से परेशानी हो सकता है बट कोई नहीं आसानी से मुड़ गई भाई साहब खतरनाक तो फाइनली हम अपनी truck को देखो इस जंगल के बीच में लेकर आ चुके है बाई साहब देख रहो इतनी धलान वाला वो है आसानी से कित्ती निकलते हुए चली जारी बट बाई साहब यहां से लिगे वहां तो कित्ती बड़ी ये इसमित लगबाई जो नॉर्मल ट्रक होती उसके तीन ट्रक के बराबर पूरी एक ट्रक है दो काम उसी location पे आगे जहां पे पिछली बार वो पहालों को तोड़के नहीं बनाया गया था बीच में रास्ता अब यहां पे मोडने पर थोड़ी से परिसानी आएगी तो हमें देख के मोडना पड़ेगा क्योंकि यहां पे थोड़ा सा एरिया कम है जहां से मोडने वाला सरकल होता है यह दो कि यहां पे जो थोड़ा एरिया है न सामने साइड वो थोड़ा सा कम है और प्रेशर भी कितना जादा पड़ रहा है भाई इस पे क्योंकि थोड़ा सा चढ़ान है ना आते साइम तो धलान थी बढ़ इस टाइम जो है चढ़ान है देखो किता अप्रेशल लग रहा भाई पावर तो बहुत है वैसे इसमें थोड़ा सा हमें कर्व करकी इधर से निकालना पड़ेगा नहीं तो वो जाकर उदर पहाड में लड़ जाएगी पत्तरों के बीच में लड़ गई तो फिर इदम किनारे करके मुड़ना पड़ेगा इक मुड़ जाई है आसानी से मुड़ जाएगे वैसे क्योंकि पाथ आई बहुत है बाई इसमें फाइनली I think मुड़ गई है थोड़ा समय झाड़ के बीच में लेके जाना पड़ागा बट आरहे असानी से मुड़ गई है ओकिया आसानी से तो फाइनले हम अपनी ट्रक को लेके आ चुके अब में रोड पे बाई अब यहां से तो कोई परिसानी नहीं आने वाली क्योंकि यहां से तो आसानी से बिल्कुल चल जाएगी आराम से इधर देख लिए इधर से कोई आ तो नहीं रहा नहीं इधर नहीं आ रहा और इधर भी नहीं आ रहा अब हम आसानी से इसको मोड के पहले में रोड पे लेके चलते हैं में रोड पे चलाने पर भाई कोई परिसानी नहीं आएगी क्योंकि पता यह में रोड यहां कि कितनी चोड़ी चोड़ी है अराम से निकाल के लेके चले जाएंगे ओके तो अपनी ट्रक अभी आचुके बिल्कुल में रोड पे यहाँ पे चलाने पे तो बिल्कुल मज़ा आने वाली है तो फानली अभी हम आ गए है एक सिटी के बीच में जहाँ पे भी red light है इसलिए यहाँ पे हम रुके हुए है अभी green light हो फिर यहाँ पे लेके चलते हैं भाई किती सही है सिटी देखो किती सही लग रही है वैसे यह American truck simulator का जुक की ए में भाई खतरना आगे एक number का लगता है वैसे खेलने में तो बहुत ही सही है बागी ग्राफिक्स वगेरा भी तो एकदम सही है और ट्रक वगेरा तो बिल्कुल रियलिस्टिक लगते है भाई खिलने पर तो एकदम मज़ा आ जाती है अभी लेके चलते हैं इसको I think green light हो गई या लग तो नहीं रहा भी सामने साथ दिखनी रहा ओके तो अभी हो गई ये green light अब हम लेके चलते हैं पहले इसको यहां से City भी वाई एक नंबर की अपने सामने देखो पुलिस जा रही है पुलिस की गाड़ी और ये gas station थी जहां पे हम लोग रुके थे ओके तो finally अभी हम अपनी ट्रक को लेके आ चुके हैं बिल्कुल खुले वाली एरिया में भाई देख रहो यहां का जो थोड़ा सा mountain type का एरिया है बिल्कुल खुला से एकदम सही लग रहा है और यहां पे तो चलाना है पे एकदम मजा ही आ रही है भाई देखो बिल्कुल सीधी रोड है कहीं उसे भी एकदम आसानी से चली जाए कहीं कोई गाड़ी भी नहीं इतनी ज्यादा traffic भी नहीं है कि बिल्कुल चलाना है बिसको कोई परिशानी भी हो बिल्कुल आसानी से लेके हम चलते चले जा रहे हैं कोई परिसानी भे नहीं आ रही हलका सी इदर थोड़ा सा चड़ा मोड है बट आराम से मोड जाएगा कोई परिसानी नहीं है यह थोड़ा सा इंडस्ट्रियल एरिया न जो कि सिटी के बाहर बना हुआ है इसलिए यह पूरी खाली रोड इदर मिलती है तो फाइनल अभी हम ट्रक को लेके आ चुके है उस फैक्टरी में जहां पीसे हमें ड्रॉप करना है ठीक है लेके चलते पहले आराम से मोड़ते हैं इसको ठोड़ा सा भाई साब देख रहे हैं तुम देखो इसकी साइस देखो कितनी बड़ी लग रही है भाई ट्रक ये है अभी ऐसा लग रहा है इसके पीछे एक और जेसी बी आजाए आसानी से जितने में एक GCB खड़ी उतनी ही खाली जगा भी इसके पीछे भी बचे भी है तो इसको हमें एक पर्टिकुलर जगा पर पाक करना है वहाँ पर लोकेशन माक आता है वहाँ पर सामने साइड देखो वहाँ पर विलिंक कर रहा है वहाँ पर हमें इसको ड्रॉप करना है असानी से लेके चलते हैं वहाँ पर ड्रॉप कर देते हैं और उसके बाद अपना यहाँ पर टास्क हो जाएगा तो बस सामने साइड है हमें वहाँ पर इसको बस ड्रॉप कर देना है और अपना हो जाएगा यहाँ पे यह वाला mission तो complete हो जाएगा तो जब तक हम इस truck को जो है पाक करते हैं जब तक आप लोग चैनल को subscribe करतो जो लोग भी नहीं है चैनल को subscribe करतो और वीडियो को like करतो, comment करके जरूर बताना है कि